बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। In the last lecture we discussed nominal anchor and we ended the lecture on an issue which was time inconsistency problem. और मैंने कहा था कि इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो इस लेक्चर में हम ये देखते हैं कि टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम क्या है। इसकी सिंपल डेफिनेशन हम देखें, बाद में इसको Monetary Policy पे अप्लाई करेंगे, पहले हम इसकी जनरल डेफिनेशन समझते हैं और कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये आपकी जिंदगी में ये चीज बार बार पेश आती है, ये सिर्फ Monetary Policy का इशू नहीं है। टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम का मतलब यह है कि आपने एक बहुत अच्छा वेल थॉट आउट प्लान बनाया अपनी जिंदगी में किसी भी चीज का, मैं एग्जाम्पल भी बाद में दे दूंगा, तो वो ओवर टाइम आप उससे डिविएट कर जाते हैं, उसको फॉलो नहीं करते। शॉर्ट टर्म में गेन के लिए कुछ थोड़ा सा बेनिफिट नजर आ रहा है आर्जी तौर पे, आप अपने लॉन्ग टर्म के प्लान को जो कि आपकी जिंदगी के लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है, आप उसको छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। इसका मतलब यह है कि जो बहुत अच्छा plan, well thought out plan होता है, वो ओवर टाइम कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं होता। जब वो कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं होता तो हम कहते हैं ये टाइम इनकंसिस्टेंट हो गया है, यानी कि वक्त के साथ कंसिस्टेंसी से आपने फॉलो नहीं किया। इसकी एक बेसिक सी एग्जाम्पल है कि एक बंदा अपनी जिंदगी में देखता है कि अगर मैं एक्सरसाइज करूं, रोज सुबह सुबह उठूं और जॉगिंग करूं और उससे जो है वो मेरी सेहत अच्छी हो जाएगी और लॉन्ग रन में ज्यादा देर तक बीमारियों से मैं दूर रहूंगा, तो ये तो बड़ा अच्छा प्लान है एक इंसान की सेहत के लिए। लेकिन एक दिन सर्दी में सुबह उठता है बंदा और कहता है इतनी सर्दी है, इतनी ठंड है, अगर मैं इस वक्त बिस्तर में सो जाऊं तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। और अगर वो उस पर अमल कर लेता है तो होगा क्या? होगा ये कि वो अपने थोड़े से बेनिफिट के लिए अपने लॉन्ग टर्म की जो हेल्थ है वो कॉम्प्रोमाइज कर देता है। तो हम कहते हैं कि वो जो एक्सरसाइज का आपने लॉन्ग टर्म प्लान बनाया था वो टाइम इनकंसिस्टेंट हो गया है, वक्त के साथ आपने ही उसे फॉलो नहीं किया। इसी तरह इंसान बहुत सारे प्लान बनाता है जिंदगी में अपनी जिंदगी को अच्छा करने के लिए, जिसको ओवर टाइम छोड़ देता है, उस पर अमल नहीं करता। अब Monetary Policy में हम देखते हैं कि इसका क्या इसका मतलब है, time inconsistency problem monetary policy के सब्जेक्ट में कहां से आता है। देखिए, Monetary Policy का गोल है लो एंड स्टेबल इन्फ्लेशन, और आपको पता है कि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, इसलिए कि हमने पढ़ा है कि इसके अगर स्टेबल इन्फ्लेशन नहीं होता, अगर लो इन्फ्लेशन नहीं होता तो इसके तो बहुत सारे कॉस्ट्स हैं। तो लो और स्टेबल इन्फ्लेशन का मतलब है कि वो कॉस्ट्स हम अवॉइड करेंगे, जब कॉस्ट अवॉइड करेंगे तो यही तो सबसे बड़ा बेनिफिट है। इसका मतलब है लो और स्टेबल इन्फ्लेशन के बेनिफिट्स होते हैं।
लेकिन अगर लोग जो है या फर्म्स जो हैं वो चूंकि अपनी एक्सपेक्टेशंस बनाते हैं फ्यूचर के बारे में, तो अगर Monetary Policy के जरिए मॉनेटरी अथॉरिटी आपको ये यकीन दिलाए कि हम इन्फ्लेशन रेट को लो रखेंगे, स्टेबल रखेंगे, और लोग उसके अकॉर्डिंगली अपनी फ्यूचर की इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस बना लें और वेज के कॉन्ट्रैक्ट उसकी बेस पे कर लें, अपने इन्वेस्टमेंट के डिसीजन उसकी बेस पे कर लें, सेविंग के डिसीजन उसकी बेस पे कर लें, और जब लोग एक्सपेक्टेशंस बना चुके हैं और वो डिसीजंस कर चुके हैं, तो सेंट्रल बैंक सोचे अगर कि अगर मैं मनी सप्लाई बढ़ा दूं, अगर हम इंटरेस्ट रेट कम कर दें, तो इससे तो इकोनॉमी में बड़ी बिजनेस एक्टिविटी चल पड़ेगी, इसलिए कि लोग तो कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं वेज के। अब जब वेज का कॉन्ट्रैक्ट हो गया, एक साल का फॉर एग्जांपल हुआ, और सेंट्रल बैंक ने बाद में इंटरेस्ट रेट कम कर दिया या मनी सप्लाई बढ़ा दी और उससे बिजनेस एक्टिविटी फैल गई और उससे भले इन्फ्लेशन भी आया, तो उस इन्फ्लेशन का बहुत ज्यादा इफेक्ट इसलिए नहीं आएगा कि अब वर्कर्स अगले साल अपनी वेजेस बढ़ा सकेंगे या उनकी वेजेस अब एक साल बाद बढ़ेंगी, तो एक साल में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज्यादा नहीं बढ़ेगा, तो डिमांड साइड से बिजनेस एक्टिविटी बहुत फैल जाएगी, इसका तो बड़ा इकोनॉमी को फायदा हो जाएगा। तो सेंट्रल बैंक अगर ऐसा डिसीजन कर लेता है तो वो जो लो एंड स्टेबल इन्फ्लेशन का ऑब्जेक्टिव था वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, यानी कि सेंट्रल बैंक उससे हट के शॉर्ट टर्म गेन के लिए इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाने के पीछे चल पड़ा, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव छोड़ के जो कि प्राइस स्टेबिलिटी था। तो इसको हम कहते हैं ये Monetary Policy का टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम है। अब एक बात याद रखें कि हमने बड़ी डिटेल में aggregate demand aggregate supply model को डिस्कस किया था इसी कोर्स के अंदर, और आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर भी पढ़ा होगा। आपको पता है कि लॉन्ग रन में अगर Monetary Policy लूज हो और उससे इन्फ्लेशन रेट हाई भी हो जाए तो उससे लॉन्ग रन में इकोनॉमिक एक्टिविटी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी कि प्राइसेस तो बढ़ जाती हैं लॉन्ग रन में, लेकिन इकोनॉमिक एक्टिविटी लॉन्ग रन में नहीं बढ़ सकती, सिर्फ शॉर्ट रन में बढ़ सकती है। तो इसका मतलब यह है कि वो जो एक वेल थॉट आउट प्लान था कि आप इन्फ्लेशन को लो और स्टेबल रखें, जिसकी वजह से लॉन्ग रन में ग्रोथ का या इकोनॉमिक एक्टिविटी का जो लेवल है, इकोनॉमी का पोटेंशियल, वो भी अचीव हो जाएगा, जबकि दूसरी तरफ इन्फ्लेशन रेट भी लो रहेगा और स्टेबल रहेगा, यानी कि प्राइस स्टेबिलिटी इंश्योर होगी। लेकिन उसके बदले में अगर शॉर्ट टर्म गेन के लिए सेंट्रल बैंक अपने ही प्लान से हट जाए तो आर्जी तौर पे इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, अनएम्प्लॉयमेंट कम होगी, लेकिन लॉन्ग रन में अनएम्प्लॉयमेंट अपनी जगह पे वापस चली जाएगी, इन्वेस्टमेंट का डिसीजन अपनी जगह पे वापस जाएगा, आउटपुट का लेवल अपने ही पोटेंशियल पे वापस चला जाएगा, जबकि इकोनॉमी में प्राइसेस बहुत हाई हो चुकी होंगी। इसका मतलब यह कि अल्टीमेटली गेन कोई नहीं होना, नुकसान हो जाएगा इकोनॉमी। ये बिल्कुल उसी तरीके से अगर आप एक दिन एक्सरसाइज छोड़ के सो जाएंगे और फिर उसके देखा देखी दो चार दिन और भी यही करने लग जाएंगे तो इसका आपको लॉन्ग रन में बेनिफिट तो नहीं होना। शॉर्ट टर्म बेनिफिट आपको लग रहा है कि आप सो जाएंगे तो आपकी नींद पूरी होगी, आप उसको एंजॉय करेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म इसका बेनिफिट नहीं होगा। तो Monetary Policy के अंदर भी ऐसा ही होगा। अब सवाल यह है कि सेंट्रल बैंक ऐसा क्यों करना चाहेगा कि जब लोगों की एक्सपेक्टेशंस बन गई तो वो अपने ही टारगेट से डिविएट कर जाए, अपने ही स्टेटेड ऑब्जेक्टिव से डिविएट कर जाए और इकोनॉमिक एक्टिविटी के पीछे चल पड़े। तो उसकी एक रीजन पॉलिटिकल प्रेशर हो सकता है, क्योंकि पॉलिटिशियंस जो हैं वो इंटरेस्टेड होते हैं इस चीज में कि इकोनॉमिक एक्टिविटी ज्यादा चले, स्पेशली जब इलेक्शन ईयर आता है उसमें, तो वो सेंट्रल बैंक को प्रेशराइज कर सकते हैं कि वो फोर्स कर सकते हैं कि वो पॉलिसी ऐसी बनाए जिससे इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े, लॉन्ग टर्म में जो जाके नुकसान होगा वो बाद में देखा जाएगा। हम इन इश्यूज को भी बड़ी डिटेल में इस कोर्स के अंदर आगे चल के डिस्कस करेंगे। अब सवाल यह है कि जो आपका टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम है इसमें नॉमिनल एंकर का क्या रोल है। देखें, नॉमिनल एंकर का रोल यह है कि नॉमिनल एंकर होना और एक मसलन मनी सप्लाई आपका नॉमिनल एंकर है और आपने उसका एक टारगेट रख दिया है, तो ये आपने अपने लिए एक रूल बना दिया, यानी कि डिस्क्रिशन खत्म कर दी पॉलिसी मेकर की। आपने कह दिया कि जी ये रेट, ये पॉलिसी मेकर की अपनी तरफ से होगा सेंट्रल बैंक का, कि उसने कह दिया कि हमारा मनी ग्रोथ का टारगेट ये होगा इस साल के लिए, लेकिन जब उसने अनाउंस कर दिया तो अब पब्लिक के लिए ये बड़ा इजी हो गया है कि सेंट्रल बैंक अपनी कमिटमेंट पूरी करता है या नहीं करता, यानी कि उसने जो नॉमिनल एंकर मनी सप्लाई का या नॉमिनल एंकर एक्सचेंज रेट है, एक्सचेंज रेट का टारगेट सेट किया है, उसको सेंट्रल बैंक अचीव करता है या उससे डिविएट कर जाता है। तो याद रखें, जब भी सेंट्रल बैंक डिविएट करेगा अपने नॉमिनल एंकर के टारगेट से, ये बड़ा इजीली आइडेंटिफाइबल है, पब्लिक को फौरी पता चल जाएगा कि सेंट्रल बैंक ने अपना टारगेट अचीव नहीं किया, तो उसकी ऑटोनॉमी या उसकी अथॉरिटी के ऊपर क्वेश्चंस रेज होंगे कि सेंट्रल बैंक ने ऐसा क्यों नहीं किया। तो इस वजह से सेंट्रल बैंक चाहेगा कि वो अपनी रेप्यूटेशन को रिस्क पे क्यों लेके आए, और वो इस वजह से नॉमिनल एंकर जब होगा तो वो उससे डिविएट करने की कोशिश नहीं करेगा। तो टाइम इनकंसिस्टेंसी का प्रॉब्लम काफी हद तक सॉल्व हो जाता है अगर आपकी इकोनॉमी में कोई नॉमिनल एंकर हो तो। Thank you.